सब्सक्राइब और चैनल और प्लीज लग रहा था कि बच्चे का फिलासा इतनी जल नहीं होगा तो ऐसे में अब शोके मेंकर्स ने सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी दिखा दिया है जिसके बाद बात कर लेते हैं शोके अनवाले आज की एपिसोड की तो आज कीर्टी को ये पता चल जाएगा कि जो बच्चा है मायरा के पास है वो और किसे कहने ही बलकि कीर्टी का ही है और ये सिर्फ और सिर्फ कार्टी के वज़े से हुआ है जिसके बाद पूरा परिगार एक बाद फिर से चौकने वाला है और कार्टी की इस हर्कत को लेकर कीर्टी बहुत जादा नाराज हो जाएगी अपने भाई से जहांसे हम आपको यूरी बता दे कि आगे आनवले समय में एक बाद फिर से बन सकती है कीर्टी ही विलन आप सबको याद होगा कि कैसे इससे पहले स्वर्णा अपने बेटे की वज़े से बन गई थी कार्टी की विलन तो ऐसे में अपने बच्चे की खाते इस बार कीर्टी भी बन सकती है कार्टी की सबसे बड़ी दुश्मर जिसके बाद अब आपको कार्टी की नारा की जिंदगी में एक बहुत बड़ा तुफान तो देहने को मिलेगा ही और फिर खबर तो ये भी है कि दोनों एक बार फिर से अलग भी हो सकते हैं जहां से अब आने वाले समय में ये देखना का क्या मज़धार है जाएगा क्या कि क्या करने वाली है कीर्थी, क्या इन सब के बाद वो कार्टी को माफ करेगी या पिर वो स्वर्ना की तरह बनने वाली है सबसे बड़ी गिलन ये रिष्टा का क्या लाता है कि कहानी में कौन-कौन से नर्थ भुस्ताएं गया आज ये सब जानने के लिए में रोमा साथ और साथी सब्सक्राइब कीज़े हमारा चैनल टॉपनीज जास पहीं, टॉपनीज से काजल के एपोर